नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. 2024 के लोकसभा चुनाव काफी नजदीक हैं और 2024 को ध्यान में रखते हुए विपक्ष ने एकजुटता का संदेश दे दिया है कि कैसे भी करके केंद्र से सत्ता से भारतीय जनता पार्टी को हटाना है। और ऐसे में देखा जाए तो पार्टी हाईकमान लगातार कई अहम फैसले लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। बात करेंगे यहाँ पर कांग्रेस खेमे के बारे में, तो कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव आठ महीने पहले हुए थे और अब तक देखा जाए तो कांग्रेस कार्य समिति का खुलासा नहीं हुआ है। ऐसे में देखा जाए तो कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun khadge अब नई टीम का गठन करने जा रहे हैं। जी हां, वह अब 2024 को ध्यान में रखते हुए एक नई टीम का गठन कर रहे हैं और इस नई टीम में अलग-अलग राज्यों के कांग्रेस नेताओं को कुछ अहम जिम्मेदारियां सौंपी जा सकती हैं। वहीं बात अगर की जाए राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को लेकर, तो प्रियंका गांधी वाड्रा को मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना और छत्तीसगढ़ के चुनावी प्रचार की कमान सौंप दी गई है। प्रियंका हाल ही में मध्य प्रदेश का दौरा करती हुई नजर आई, लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये खड़े होते हैं कि खड़गे की टीम में आखिरकार प्रियंका की क्या कुछ अहम भूमिका हो सकती है। दरअसल आपको बता दें कि अब mallikarjun khadge 2024 को ध्यान में रखते हुए अब नई टीम की घोषणा कर सकते हैं। इसमें कई नेताओं को शामिल और निष्कासन को लेकर अटकलें तेज हो रही हैं। MallikarjunKhadge cwc में सदस्यों को नामित करेंगे, जैसा कि पार्टी ने अपने अधिवेशन में फैसला लिया था। भारत जोड़ो यात्रा, संसदीय सत्र, कर्नाटक चुनाव की वजह से इसमें देरी हो गई। अब देखा जाए तो सीडब्ल्यूसी में 2024 के लोकसभा चुनाव में पार्टी की चुनावी किस्मत को बेहतर बनाने के लिए नेताओं को यहां पर मजबूती से पेश किया जाएगा। इसमें सबसे ज्यादा फोकस प्रियंका गांधी वाड्रा पर है। यहां पर सवाल ये खड़े होते हैं कि आखिरकार उन्हें क्या कुछ भूमिका मिलेगी। तो सूत्रों के मुताबिक सामने आया है कि कई विकल्पों पर विचार विमर्श चल रहा है। प्रियंका गांधी वाड्रा को महासचिव या फिर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करने की संभावना है। हिमाचल और कर्नाटक में सफलता पाने के बाद अब प्रियंका को यहां पर ये अहम पद सौंपा जा सकता है। तो अब mallikarjun khadge के नेतृत्व में पार्टी में पैमाने पर फेरबदल की उम्मीद है और ऐसे में प्रियंका गांधी वाड्रा को कार्यकारी अध्यक्ष या फिर महासचिव के तौर पर देखा जा सकता है। देखते हैं कि आखिरकार प्रियंका गांधी वाड्रा कितना यहां पर सफल होती हुई नजर आती हैं जब ये अहम जिम्मेदारियां उन्हें मिल जाती हैं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।